आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। पहले मुख्य समाचार। कोविड-19 वैक्सीन की प्रगति की समीक्षा के लिए प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज अहमदाबाद, पुणे और हैदराबाद का दौरा करेंगे। राज्य में मास्क न पहनने वालों को जुर्माने के साथ होगी ओपन जेल। वैवाहिक आयोजनों पर नहीं लगाए जाएंगे अनावश्यक प्रतिबंध। प्रदेश में सौर ऊर्जा उत्पादन को पांच से बढ़ाकर दस हजार मेगावाट किया जाएगा और सतना जिले के मुकुंदपुर को मिली इको टूरिज्म पार्क की सौगात। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कोरोना वैक्सीन तैयार किए जाने की प्रगति की व्यक्तिगत रूप से समीक्षा के लिए आज तीन शहरों का दौरा करेंगे। प्रधानमंत्री कार्यालय ने एक ट्वीट में बताया है कि श्री मोदी अहमदाबाद में जॉयडस बायोटेक पार्क, हैदराबाद में भारत बायोटेक और पुणे में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ INDIA जाएंगे। ट्वीट में बताया गया है कि ऐसे समय में जब देश में कोविड संक्रमण से निपटने के लिए प्रयास निर्णायक चरण में पहुंच चुके हैं, तब प्रधानमंत्री का ये दौरा और इस अवसर पर वैज्ञानिकों के साथ उनकी चर्चा काफी महत्वपूर्ण रहेगी। राज्य सरकार ने स्पष्ट निर्देश दिए हैं कि जिन जिलों में कोरोना संक्रमण अधिक है, वहां क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की सलाह के अनुसार ही वैवाहिक आयोजनों में संख्या संबंधी प्रतिबंध लगाया जाए। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कल प्रदेश में कोरोना की स्थिति और व्यवस्थाओं की समीक्षा करते हुए ये निर्देश दिए। वहीं प्रदेश में अब मास्क नहीं लगाने वाले लोगों को कुछ समय के लिए ओपन जेल में रखा जाएगा। कोरोना संबंधी दिशा निर्देशों का पालन नहीं करने वाले लोगों को भी अब यही सजा मिलेगी। बैठक में श्री चौहान ने कोरोना योद्धा डॉक्टर शुभम उपाध्याय के परिवार को 50 लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने की भी घोषणा की। प्रदेश में कोरोना के नए मरीजों की संख्या लगातार बढ़ रही है। यहां बीते 24 घंटों में कोरोना के 1645 नए मामले सामने आए हैं, जबकि 15 लोगों की मौत हुई है। इसके बाद राज्य में संक्रमितों की कुल संख्या दो लाख के पार पहुंच गई है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी बुलेटिन में राहत की खबर यह है कि राज्य में अब तक एक लाख तिरासी हजार छह सौ छियानवे मरीज कोरोना को मात देकर अपने घर भी पहुंच चुके हैं। इनमें से ग्यारह सौ बावन मरीज कल स्वस्थ हुए हैं। अब प्रदेश में कोरोना के सक्रिय प्रकरण कुल चौदह हजार छह सौ सतहत्तर हैं। वहीं प्रदेश में कोरोना का रिकवरी रेट इक्यानवे प्रतिशत है, जबकि पॉजिटिविटी रेट पांच दशमलव पांच प्रतिशत है। उधर धार से हमारे संवाददाता ने बताया है कि वहां जिले में कल 20 नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। इन्हें मिलाकर जिले में कोरोना पॉजिटिव की संख्या बढ़कर 3323 हो गई है। वहीं खंडवा में 15 लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है, जबकि जबलपुर में कोविड-19 से स्वस्थ होने वाले कल बहत्तर व्यक्तियों को डिस्चार्ज किया गया। जिले में 48 नए मरीज भी मिले हैं। इसी तरह ग्वालियर में पंचानवे, झाबुआ में 11, नीमच में एक और अशोकनगर में भी सात नए मरीज मिले हैं।
अंतर्राष्ट्रीय सॉफ्टबॉल खिलाड़ी शिवांगिनी वर्मा ने प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के कोविड-19 के खिलाफ जन आंदोलन का समर्थन करते हुए लोगों से दो गज दूरी का पालन करने समय समय पर हाथ धोने और मास्क लगाने की अपील की है।
नमस्कार, मेरा नाम शिवांगिनी वर्मा है। मैं सॉफ्टबॉल की प्लेयर हूँ, एक इंटरनेशनल प्लेयर हूँ और मैं एकलव्य अवार्ड के लिए सम्मानित होने वाली हूँ। और मैं आप सबसे एक अपील करना चाहती हूँ कि जब आप लोग बाहर जाते हो तो आपको मास्क का ध्यान रखना है और दो गज की दूरी बना के चलना है। और जैसे कि आप घर आते हो तो आपको पहले हैंड वॉश करना है, फिर बाकी आपको काम करने हैं। और जैसे कि आपके घर में बड़े बूढ़े हैं तो उनको आपको सावधान रखना है कि आप कम से कम बाहर जाएँ और जब भी आप बाहर जाएँ तो आपको मास्क लगा के चलना है। और जो बच्चे हैं उनका भी बहुत ध्यान रखना है कि वो जब कोई ऐसी वैसी चीज़ यूज़ करते हैं तो उनको पहले हैंड वॉश करवाएँ, फिर वो बाकी का काम करें।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश और विदेश में लोगों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। ये मासिक रेडियो कार्यक्रम की इकहत्तरवीं कड़ी होगी। इसे आकाशवाणी और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क पर प्रसारित किया जाएगा। ये कार्यक्रम आकाशवाणी समाचार की website W W W dot news on A I R dot com और news on A I R mobile app पर भी सुना जा सकता है। अब समाचार में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड-19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रदेश में सौर ऊर्जा उत्पादन पाँच हजार से बढ़ाकर दस हजार मेगावाट तक किया जाएगा। अभी प्रदेश के कुल विद्युत उत्पादन में नवकरणीय ऊर्जा की हिस्सेदारी बीस प्रतिशत है। तीसरे वैश्विक नवकरणीय ऊर्जा निवेश सम्मेलन के सत्र को कल वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि नवकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में निवेश को प्रोत्साहित किया जाएगा।
मध्य प्रदेश में वर्तमान में नीमच में 130 मेगावाट, मंदसौर में 250 मेगावाट और रीवा में 750 मेगावाट क्षमता की सौर ऊर्जा उत्पादन परियोजनाएँ स्थापित की गई हैं। केंद्र सरकार के नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने आगर, शाजापुर, नीमच और छतरपुर में 3600 मेगावाट क्षमता के सोलर एनर्जी पार्क लगाने की मंजूरी दी है, जिन पर पंद्रह हजार करोड़ रुपए का निवेश का अनुमान है। राज्य सरकार द्वारा केंद्र की मदद से ओंकारेश्वर में एक तैरते हुए सौर ऊर्जा संयंत्र पर भी विचार किया जा रहा है। इसके अलावा प्रदेश के मुरैना, सागर, दमोह और रतलाम जिलों में 5000 मेगावाट क्षमता के सोलर पार्क के लिए भूमि चिन्हित कर ली गई है। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
उद्यानिकी और खाद्य प्रसंस्करण एवं नर्मदा घाटी राज्य मंत्री भारत सिंह कुशवाहा ने कल ग्वालियर में विकास कार्यों की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने लोक निर्माण विभाग द्वारा बनाई जा रही सड़कों की गुणवत्ता की जाँच तकनीकी समिति से कराने के निर्देश दिए। श्री कुशवाहा ने कार्य में लापरवाही मिलने पर लोक निर्माण विभाग के कार्यपालन यंत्रियों को कारण बताओ नोटिस जारी करने के भी निर्देश दिए।
सतना जिले के मुकुंदपुर को इको टूरिज्म पार्क की सौगात मिली है। कैसा है ये पार्क और क्या है यहाँ की खासियतें, सुनिए इस रिपोर्ट में।
सतना जिले के विश्व प्रसिद्ध इकलौते white tiger safari and zoo centre में इको टूरिज्म पार्क की सौगात मिल गई है। भागदौड़ भरी जिंदगी के बीच लोगों को यहां पर सुकून तो मिलेगा ही, साथ ही व्हाइट टाइगर सफारी और इको टूरिज्म पार्क देशी विदेशी पर्यटकों का ध्यान भी अपनी ओर खींचेगा। इको टूरिज्म पार्क का लोकार्पण गत दिवस प्रदेश के राज्य मंत्री राम खिलावन पटेल ने किया। छिहत्तर लाख पचास हजार की लागत से निर्मित सौ एकड़ भूभाग में फैले प्राकृतिक पार्क में पर्यटकों के लिए canopy walk, rope climbing, tyre walk, zip line, hammock walk, cycling और तीरंदाजी की सुविधा भी उपलब्ध कराई गई है। इनमें 300 मीटर लंबी और 40 फीट ऊंची कैनोपी बरबस पर्यटकों का अपनी ओर ध्यान खींच रही है। सागौन के घने जंगलों के बीच बीहर नदी के तट पर लगे इस इको टूरिज्म पार्क में नौ ग्रहों और अपने नामाक्षर की वाटिका भी सजाई गई है। साथ ही यहाँ विलुप्त प्रजाति के पौधों को संरक्षित और संवर्धित करने का भी इरादा है। प्रादेशिक समाचार के लिए सतना से मैं लाल बहादुर तिवारी।
और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षिप्त में। स्वास्थ्य विभाग के आयुक्त डॉक्टर संजय गोयल ने कल खंडवा में कोरोना संक्रमण की रोकथाम तथा कोरोना संक्रमित मरीजों के उपचार के लिए की गई व्यवस्थाओं की विस्तार से समीक्षा की है। छत्तीसगढ़ सीमा से भटकते हुए तीन दिन पहले जबलपुर आए दो हाथियों में से एक का शव बरगी क्षेत्र में मिला है। सतना सांसद गणेश सिंह ने कल रेदांव विधानसभा क्षेत्र में खामहा, गोरैया और डेहुटा में तीन गौशालाओं का लोकार्पण किया। प्रदेश के बारह जिलों के सिविल डिफेंस वॉलंटियर्स का एक दिवसीय प्रशिक्षण शिविर कल रीवा में आयोजित किया गया। और मुरैना जिले के जौरा में पुलिस ने सत्रह लाख रुपए की कीमत की अवैध शराब और एक चार पहिया वाहन जब्त किया है। और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। कोविड-19 वैक्सीन की प्रगति की समीक्षा के लिए प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज अहमदाबाद, पुणे और हैदराबाद का दौरा करेंगे। राज्य में मास्क न पहनने वालों को जुर्माने के साथ होगी ओपन जेल, वैवाहिक आयोजनों पर नहीं लगाए जाएंगे अनावश्यक प्रतिबंध। प्रदेश में सौर ऊर्जा उत्पादन को पांच से बढ़ाकर दस हजार मेगावाट किया जाएगा और सतना जिले के मुकुंदपुर को मिली इको टूरिज्म पार्क की सौगात। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।